पिछले एपिसोड में हमने देखा ऐश को सिल्वर से ये पता चलता है कि पोकेमॉन वर्ल्ड में टोटल 18 अल्टीमेट ट्रेनर्स हैं, यानी कि हर एक टाइप का एक स्पेसिफिक अल्टीमेट ट्रेनर, जिनमें से ऐश को आठ ट्रेनर्स को हराना पड़ेगा और उनका सिंबल लेना पड़ेगा, तभी जाके वो पोकेमॉन मास्टर चैंपियनशिप में अपने डैड से बैटल कर सकता है। ऐश यार इसीलिए अपने लिए एक बहुत बढ़िया सी एक इलेक्ट्रिक टाइप टीम बनाने लग जाता है, क्योंकि उसका अपोनेंट वाटर टाइप का अल्टीमेट ट्रेनर होने वाला था। और अब इलेक्ट्रीवायर के साथ में ऐश का आखिरी पोकेमॉन कंप्लीट हो जाता है और ऐश लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। अब यार ऐश फाइनली ओसेनिया सिटी के अंदर आ जाता है। वहाँ पे जल्दी जाके ऐश सबसे पूछने लग जाता है कि यहाँ का अल्टीमेट ट्रेनर कहाँ पे है, और यार सब लोग ऐश को वो बैटल ग्राउंड का रास्ता बता देते हैं और ऐश फाइनली वहाँ जाता है। वो बाहर से यार एकदम यूनिक सा लग रहा था और साफ पता चल रहा था कि एक वाटर टाइप की अल्टीमेट ट्रेनर का ही बैटल ग्राउंड है। ऐश उसके अंदर एंटर करता है और वहाँ पे ऐश को मिलता है यार वो वाटर टाइप अल्टीमेट ट्रेनर जिसका नाम है डीन। ऐश उससे मिलता है और यार उसको चैलेंज करता है और वो बंदा एक्सेप्ट कर लेता है और वो बोलता है कि ये एक थ्री वर्सेस थ्री पोकेमॉन का बैटल होने वाला है, जहाँ पे वो बंदा तो अपने वाटर टाइप पोकेमॉन से यूज़ करेगा और ऐश अपने कोई भी टाइप के पोकेमॉन यूज़ कर सकता है। और फाइनली बैटल स्टार्ट होती है। डीन बैटल को स्टार्ट करता है अपने फरालीगेटर पोकेमॉन के साथ में और यार यहाँ से ऐश अपने सीधा सबसे पहले इलेक्ट्रीवायर को ही भेज देता है। बैटल स्टार्ट होती है, इलेक्ट्रीवायर एक थंडर पंच मारने का ट्राई करता है फरालीगेटर पे, लेकिन फरालीगेटर एजिलिटी अटैक का यूज़ करता है और यार उसकी स्पीड अलग ही लेवल पे थी सही में। और उसके बाद जो फरालीगेटर है वो सीधा एक हाइड्रो पंप मार देता है इलेक्ट्रीवायर पे। हालांकि इलेक्ट्रीवायर पे इसका बहुत असर नहीं होता, लेकिन फिर भी उसको अच्छा खासा डैमेज पड़ जाता है। इलेक्ट्रीवायर हार नहीं मानता और तुरंत ही थंडर पंच के साथ में अपना अगला मूव यूज करता है, लेकिन यार सामने से फरालीगेटर रेडी था और वो यार थंडर पंच से बचता है और सीधा एक आइस फैंग मार देता है यहाँ इलेक्ट्रीवायर पे, जिसकी वजह से इलेक्ट्रीवायर थोड़ा फ्रोजन हो जाता है। अब यहाँ फरालीगेटर के पास बहुत सही मौका था और वो सीधा घुमा के यार एक काफ़ी खतरनाक एक्वाटेल मारता है और इलेक्ट्रीवायर की हालत यहाँ बहुत ही ज़्यादा खराब हो रही थी। ऐश सोचने लग जाता है कि उसको जल्दी यार कुछ तो अच्छी ट्रिक लानी पड़ेगी, क्योंकि ये पोकेमॉन सही में बहुत पावरफुल है, जबकि ऐश के पास अभी टाइप का एडवांटेज है, फिर भी वो पिट रहा है। अब फरालीगेटर वापस से बिना रुके एक क्रंच अटैक मारने आ रहा होता है और ये बहुत पावरफुल अटैक रहता है, जो कि अगर लग गया इलेक्ट्रीवायर को तो उसकी हालत खराब हो सकती थी। लेकिन इलेक्ट्रीवायर बिल्कुल सही समय पर अटैक से बचता है और यार इस बार इलेक्ट्रीवायर तैयार था और वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल सा थंडरबोल्ट मारता है और ये बुरी तरीके से हिट करता है यहाँ फरालीगेटर पे और उसकी हालत भी बहुत खराब हो जाती है। और तभी ऐश बोलता है चलो इलेक्ट्रीवायर रुकने का टाइम नहीं है, जल्दी एक थंडर पंच। और इस बार यार इलेक्ट्रीवायर थंडर पंच मारता है जो कि सीधा हिट होता है यहाँ पे फरालीगेटर को और दो ही मूव में फरालीगेटर अच्छा खासा डैमेज हो जाता है क्योंकि उस पर बुरी तरीके से टाइप डिसएडवांटेज था। ऐश कहता है चलो इलेक्ट्रीवायर खत्म करने का समय आ चुका है, पूरी ताकत से थंडर। इलेक्ट्रीवायर पूरी ताकत से थंडर करने जा ही रहा होता है कि तभी अचानक से फरालीगेटर स्केरी फेस अटैक कर देता है, जिसकी वजह से यार जो इलेक्ट्रीवायर है वो एकदम हिल ही नहीं पाता और ऐसे एकदम डर के मारे खड़ा हो जाता है। और इसी का फायदा उठा के यहाँ पे जो फरालीगेटर है वो क्रंच अटैक मार देता है इलेक्ट्रीवायर पे और ये इतना पावरफुल था कि इलेक्ट्रीवायर बस फेंट होने वाला था। और अब यहाँ पे फरालीगेटर अपना फाइनल मूव मारता है जो कि था एक काफ़ी पावरफुल एक्वाटेल और इसी के साथ इलेक्ट्रिवायर यहाँ फेंट हो जाता है। ऐश सोचता है कि उसका पहला पोकेमॉन बाहर हो चुका है, यानी अब उसके पास दो पोकेमॉन ही बचे हैं, तो अब उसको बहुत ज़्यादा संभल के पोकेमॉन्स निकालने होंगे। ऐश अपने अगले पोकेमॉन के तौर पे भेजता है सेप्टाइल को और सामने से डीन यार अपने फरएलिगेटर को वापस बुला लेता है और भेज देता है अपने नेक्स्ट पोकेमॉन को, जो कि है फ्लोटजेल। ऐश तुरंत ही समझ जाता है कि यार डीन ने फ्लोटजेल को आइस टाइप के मूव सिखा रखे हैं, इसी वजह से इसने सेप्टाइल के अगेंस्ट इसको निकाला है, तो उसको यार आइस टाइप के मूव से संभल के रहना पड़ेगा। अब यार यहाँ पे जो फ्लोटजेल है वो बैटल को स्टार्ट करता है वाटर गन अटैक के साथ में, लेकिन सेप्टाइल तो यार है ही इतना खतरनाक, वो अपनी स्पीड की मदद से ईजिली उसको डॉज करता है और सीधा जाके यार उसको एक बाउंड अटैक से मार देता है। लेकिन यार फ्लोटजेल भी कम नहीं था, वो तुरंत ही घुमा के एक एक्वाटेल मार देता है सेप्टाइल पे और उस पर भी अच्छा खासा डैमेज होता है। अब दोनों एक दूसरे पे अपने अपने मूव्स यूज करने लग जाते हैं और काफ़ी खतरनाक फाइट चल रही थी। लेकिन यहाँ पे एंड मोमेंट पे आके सेप्टाइल जो है वो अपना आखिरी बार मार देता है यहाँ पे लीफ स्टॉर्म, जो कि बुरी तरीके से हिट हो जाता है यहाँ पे फ्लोटजेल को और उसको अच्छा खासा डैमेज होता है। ऐश कहता है चलो सेप्टाइल लीफ ब्लेड और खत्म कर दो। सेप्टाइल तुरंत ही लीफ ब्लेड मारने आता है, लेकिन यार ऐश को पता चलता है कि ये एक्चुअली में चाल थी यार डीन की, और हम लोग देखते हैं कि फ्लोटजेल रेडी है और वो वहाँ से आइस फैंग मार देता है सेप्टाइल पे, और यार सेप्टाइल यहाँ पे बुरी तरीके से इंजर्ड हो जाता है, उस पर सुपर इफेक्टिव था ये मूव। और यार जो फ्लोटजेल है वो वेट नहीं करता और सीधा एक हाइड्रो पंप मार देता है यहाँ पे सेप्टाइल पे, जो कि और भी फिर और ज़्यादा इंजर्ड हो जाता है। फ्लोटजेल बिना रुके तुरंत ही क्रंच अटैक मारने आता है सेप्टाइल पे, लेकिन यार सेप्टाइल बिल्कुल सही समय पे अटैक से बच जाता है और सीधा एक गीगा ड्रेन अटैक का यूज कर देता है, जिसकी वजह से यार उसकी थोड़ी बहुत हेल्थ जो है वापस आती है और वो थोड़ा सा ठीक होता है और यहाँ पे फ्लोटजेल की थोड़ी हेल्थ कम हो जाती है। अब यहाँ पे यार सेप्टाइल और फ्लोटजेल दोनों आखिरी मूव के लिए तैयार थे। फ्लोटजेल अपनी पूरी ताकत लगा के आइस बीम मार देता है और सेप्टाइल यहाँ अपनी पूरी ताकत लगा के सोलर बीम मार देता है। दोनों के हमले टकरा जाते हैं और वहाँ बहुत ही ज़्यादा तगड़ा ब्लास्ट होता है और सब लोग देखने के लिए एक्साइटेड थे कि यार इन दोनों में से कौन जीता है। फाइनली धुआं हटता है और हमें देखने मिलता है कि यार सेप्टाइल ज़मीन पे पड़ा हुआ है और तभी यार फ्लोटजेल के साइड का धुआं हटता है और वो भी ज़मीन पे था, यानी कि ये मैच टाई हो जाता है इन दोनों के बीच में। अब यार ऐश पिकाचू की तरफ देखता है और उससे कहता है कि पिकाचू तुम ही हमारी अब लास्ट होप हो, क्योंकि अब सामने डीन के पास दो पोकेमॉन हैं और तुम अकेले, तो अब तुम्हें ही कुछ देखना पड़ेगा। और पिकाचू भी यहाँ पर रेडी होता है ऐश के लिए यार ये बैटल जिताने के लिए। अब यार डीन अपने पोकेमॉन को निकालता है जो कि होता है उसका फरालिगेटर, जो कि अब रेस्ट लेने के बाद काफ़ी सही लग रहा होता है। अब बैटल स्टार्ट होती है, फरालिगेटर मारता है हाइड्रो पंप पिकाचू पे, लेकिन पिकाचू एजिलिटी की मदद से बचता है और सीधा एक इलेक्ट्रो बॉल फेंक देता है फरालिगेटर की तरफ, लेकिन फरालिगेटर भी रेडी था और अटैक से बच जाता है। अब फरालिगेटर तुरंत ही क्रंच अटैक मारने आता है पिकाचू की तरफ, लेकिन यार पिकाचू सीधा ही थंडरबोल्ट अटैक मार देता है और सीधा ये बुरी तरीके से हिट होता है फरालिगेटर पे और उसकी हालत काफ़ी ख़राब होती है। और पिकाचू यहाँ पर रुकता नहीं है और लगातार आयरन टेल मारने लग जाता है बार बार यार यहाँ पे बुरी तरीके से फरालिगेटर पे, और फरालिगेटर की हालत काफ़ी ख़राब होने लग जाती है।
अब पिकाचू अपना एक और इलेक्ट्रो बॉल वापस से फेंकने का ट्राई करता है, लेकिन इस बार यार जो फरालीगेटर है वो रेडी था और वो यार आइस फैंग की मदद से पिकाचू की पूंछ को ही काट लेता है और यार उसकी पूंछ को पूरा फ्रोजन कर देता है। और यहाँ पे अब यार फरालीगेटर को चांस मिल जाता है और सीधा एक हाइड्रो पंप वो पिकाचू पे मार देता है और ये बिल्कुल डायरेक्ट हिट था जिसकी वजह से पिकाचू को अच्छा खासा डैमेज होता है इससे। पिकाचू यहाँ पे अब धीरे धीरे उठने का ट्राई कर रहा होता है, लेकिन फरालीगेटर अपना मन बना चुका होता है पिकाचू को हराने का और वो पिकाचू की तरफ भाग के आने लग जाता है डबल एज अटैक के लिए। वो अपनी पूरी ताकत लगा के डबल एज करने आ रहा होता है, लेकिन यार तुरंत ही ऐश बोलता है पिकाचू तैयार हो जाओ, यहाँ पे एक वोल्ट टैकल, और पिकाचू पूरी ताकत लगा के वोल्ट टैकल मारता है और दूसरी तरफ से फरालीगेटर अपना डबल एज मारता है और दोनों ही टकरा जाते हैं। लेकिन हमें देखने मिलता है कि पिकाचू का जो वोल्ट टैकल है वो अलग ही लेवल का पावरफुल है और यार यहाँ पे फरालीगेटर ये बुरी तरीके से हिट होने के बाद सीधा फेंट हो जाता है और यहाँ पे अब दोनों के पास ही बच जाते हैं एक एक पोकेमॉन और इसी के साथ ये एपिसोड हो जाता है यहाँ पे एंड। नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होगा, लेकिन उसके लिए यार एक हज़ार लाइक जल्दी कंप्लीट करो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। और हाँ, इसके अलावा तुम लोग यहाँ एंड स्क्रीन से दूसरे एपिसोड्स भी जरूर चेकआउट कर सकते हो, आई बटन में से भी कर सकते हो जो नहीं देखे। मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।